लो गाईज तो केसे हैं आप लोग तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ बेस्ट टैबलेट्स जो की 20,000 के नीचे आते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब ये विडियो तो पहले नमर पे आता है हमारा रियल्मी पैड एक्स जिसमें हमें काफी अच्छे वाले फीचर्स मिलते है चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में इसमें 10.9 इंच का 2K IPS LCD डिस्प्ले देखने को हमें मिल जाता है इसमें हमें 8340 mh की बैटरी मिलती है और 7733 W की चार्जिंग भी मिल जाती है और 13 MP का कैमेरा है और 8 MP की सिल्फी है फ्रेंट में बैक में थोड़ा अच्छा हो सकता था फ्रेंट में भी लेकिन 13 MP का दिया है ओके ओके है बाकी इसमें प्रोसेसर जो आता है वो स्नैपड्रेगन 695 5G है यह 6 nm पर बेस्ट है मतलब इसका है ना एक सबसे बड़ा जो कौन है ना यह 5G को अच्छे से सपोर्ट करता है लेकिन 4K को सपोर्ट ही ने करता तो यहाँ पर जो इन्होंने 2K डिस्पले दिया है तो उसका कोई भी यूज नहीं है क्योंकि यह प्रोसेसर 1080p से ज्यादा के पहली नहीं है कोई वीडियो रेकॉर्ड या कोई प्ले भी नहीं कर सकता है तो क्या काम इस प्रोसेसर को देने का बाकि जो इसकी 4GB RAM 64GB के लिए प्राइज है वो है 19,999 आप इसे बाई कर सकते हैं तैबलेट अच्छा है लेकिन यहाँ पे वही आपका 4K सपोर्ट नहीं करेगा डिस्पले वैसे डिस्पले तो अच्छा है दूसरे नमबर पे जो टैबलेट आता है वो है MOTO TAB G62 जो की इसमें दो वेरियंट आते हैं एक Wi-Fi वाला और एक LTE वाला इसमें जो डिस्पले आता है वो है 10.6 इंच का 2K IPS LCD डिस्पले आता है इसमें जो की 60 Hz का है इसमें जो प्रोसेसर आता है वो है Snapdragon 680 मतलब 4G है चिपसेट यह 4K को सपोर्ट करता है यहाँ पे अच्छी बात है बाकी इसमें 7100 डेमेज की बैटरी है और यह 20W के टर्बो पावर चरजिंग को सपोर्ट करता है इसमें 7700 डेमेज की बैटरी है और यह 20W को सपोर्ट करता है बाकी इसमें 8 मेगा पिक्सल का रियर कैमेरा भी आता है और 8 मेगा पिक्सल की सेलफी भी आती है बतलब यहाँ टीक ठाक वाली सेलफी चलिए इसके प्राइज के बारे में बात करते हैं इसमें जो वेरियन्ट आता वाइफावाला 4GB RAM 64GB स्टोरेज इसकी जो प्राइज है वह 15,000,999 और जो 4GB RAM 64GB LTE एसमें वो है 17,999 तो मतलब मोटरला का टैबलेट एन स्पेशली अपने बिल्ट एंड क्वालिटी के लिए जाना जाता है इसमें बाकी मेटल फ्रेम्स आते हैं और यह अलुमिनियम बॉडी तो बाकी तीसरे नंबर पे आता है ओपो पैड एयर यह वाइफाय वाला वेरियंट है इसम हमें जो प्रोसेसर मिलता है वो स्नैप ड्रेगन 680 है मतलब यह भी 4K को सपोर्ट करेगा और इसमें 8 मेगापिक्सल का रेयर कैमेरा है और 5 मेगापिक्सल का फ्रेंट कैमेरा है फ्रेंट कैमेरा थोड़ा सा ज्यादा मेगापिक्सल का होता तो और अची बात होती लेकिन य यहां पर प्राइस भी कफी अच्छे रखी गई है और इसके जो फ्रेम से वो भी मेटल के बॉड़ी भी पूरी मेटल की है फोर्थ नमबर पर जो आता है टेबलेट वो है रियल मी पैड ल्टी ए वर्जन तो इसमें जो डिस्पले आता है वो है 18 वाट का चार्जिंग मिलता है यह दो डाई गंटे लेता है चार्जिंग होने में लेकिन और फास्ट देना चाहिए तक मुपनियों को जो इसके 4GB RAM 64GB के लिए प्राइज है ल्टी ए वेरियंट के लिए वो है 17,999 तो टेबलेट भी काफी अच्छा है आपकी जो बाडी है वो भी अच्छे खासे मेटल से बनी हुई है मेटल फ्रेम से और मेटल बॉडी है और जो फिफ्ट नंबर पे जो टैबलेट आता है वो है गेलिक्सी टैब एट जो इसमें दो वर्जन आते है वाइफाई वाला और एक ल्टी वाला वर्जन आता है इसमें डिस्पले आता है 10.5 इंच का फूल HD प्लस TFT डिस्पले इतन LCD से भी कम रेंज वाला डिस्पले दिया है जो कि बहुत गटिया कलर शो करता है इसमें प्रोसेसर भी गटिया वाला ही है यूनी सॉक T618 प्रोसेसर है इसमें बाकि इसमें 7040 एमेज की बैटरी है और वही सैमसम का टिपीकल 15 वाट का स्लो चार्जर है इसमें 8 मेगा पिक्स का फ्रेंट कैमेरा है जो इसके वाइफाई वाले वेरियंट के लिए प्राइज है 4GB RAM 64GB के लिए वह है 19,999 और जो LTE वाले वेरियंट के लिए है वह है 20,990 तो यहाँ पे ना प्राइज यहाँ पे हमें अच्छी वाली मिलती है लेकिन आपको अगर LTE वाला वर्जन लेना है तो आपको 990 रुपीज ज्यादा देने हो सकते है तो आपको इना हमारी वीडियो थोड़ी सी भी 1% भी अच्छी लग जाती है पसंद आ जाती है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करें या हमारे सब्सक्राइबर जल्दी से बढ़ाना है हमें 1000 सब्सक्राइबर का ट झाल